फिर से स्वागत है एक नया वीडियो में। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताएंगे Jiocinema का ऑटो पे किस तरह से आप बंद कर सकते हैं और आपको ये चालू हो जाता है, आपको पता नहीं चलता है, तो किस तरह से इसको बंद कर सकते हैं। इसको बहुत ही सिंपल तरीका आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो को अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना। इसी तरह इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए चैनल पे बने रहना। तो चले दोस्तों वीडियो को शुरू कर लेते हैं। जैसे कि आप Jiocinema में अगर सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो इसमें हर महीने आपको ऑटो पे का ऑप्शन चालू हो जाता है। आपका अमाउंट जैसे ही सब्सक्रिप्शन ख़त्म हो जाता है ऑटोमेटिक आपका अकाउंट से ये डिटेक्ट हो जाता है। तो इस तरह का प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेकर आ चुका हूँ। तो आपको जिस भी जैसा यूपीआई में पेमेंट करते हैं, गूगल पे हो गया, फ़ोन पे हो गया, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, कोई भी किसी भी थ्रू से आप पेमेंट करते हैं तो उसी एप्लीकेशन में आपको जाना है। और जैसे कि मैं फ़ोन पे में करता हूँ तो इसमें मैं फ़ोन पे को सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जैसे मैं आपको हिस्ट्री पे दिखाता हूँ, मेरा ऑटो पे हो चुका है। तो यहाँ पे जैसे कि देख पा रहे हैं आप, यहाँ पे लिखा है ऑटो पे Jiocinema की तरफ से ये ट्वेंटी नाइन रुपीज़ आपको डिटेक्ट किया गया है। तो इसको मेरे को बंद करना है, तो इसके लिए आपको सिंपल सा प्रोसेस है। तो बंद करने के लिए यहाँ पे आपको प्रोफाइल वाला ऊपर आइकन दिख रहा है, प्रोफाइल में क्लिक करना है। यहाँ पे नीचे आपको ऑटो पे का एक ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पे आपको सिंपल ऑटो पे पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए मेरा दो ऑटो पे ऑलरेडी चालू है। यहाँ पे आर आई सी टी सी की तरफ से एक है, तो मैं क्या करूँगा, इसको पहले रिमूव कर देता हूँ। तो इसको रिमूव करने के लिए यहाँ पे देखिए मैं इसका हिस्ट्री चेक कर लिया, इसके बाद इसको रिमूव कर देता हूँ। यहाँ पे मैं बैक आ जाता हूँ। एक बार बैक आने के बाद आपको दिखाता हूँ इसको रिमूव कैसे करना है और ऑटो पे कैसे बंद करना है। तो इसको सबसे पहले इसको रिमूव कर देता हूँ। रिमूव करने के बाद यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको Jiocinema की तरफ से है, तो इसको मैं चालू ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पे देखिए सेटिंग पे लिखा है ऑटो पे, तो ये आपका ऑटो पे स्टार्ट है। तो इसको डिलीट करने के लिए यहाँ पे नीचे देखिए आपको डिलीट ऑटो पे का एक ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे आपको डिलीट ऑटो पे पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको काफ़ी सारा रीज़न दिखाई देता है, जो आपको कौन सा रीज़न से आपको ये ऑटो पे बंद करना है, तो उसी रीज़न को आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। जिस भी आपको प्रॉब्लम लगेगा उसमें आपको सिलेक्ट करके इसको आप आगे बढ़ सकते हैं। तो इस रीज़न को जैसे ही सिलेक्ट करेंगे तो आपके पास कुछ इस प्रकार का इंटरफेस। Then मैंने पहले वाला जो ऑप्शन है इसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करता हूँ। Then यहाँ पे देखिए डिलीट ऑटो पे, नीचे सेंटर में आपको डिलीट ऑटो पे का जो ऑप्शन आ रहा है इसमें आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप डिलीट ऑटो पे पे क्लिक करेंगे यहाँ पे कंफर्म करने के लिए पूछा जाएगा। कंफर्म करने के बाद आपको यहाँ पे यूपीआई पिन देना है।
टेंशन लेने का बात नहीं है, यहाँ पे आपको यूपीआई पिन दे देना है। जैसे ही आप यूपीआई पिन दे देंगे तो आपका ऑटो पे ऑटोमेटिक रिमूव हो जाएगा और आपका मोबाइल पे एक एसएमएस आ जाएगा कि आपका ऑटो पे कैंसिल हो चुका है। तो इस तरह से आप बहुत ही सिंपल तरीके से ऑटो पे को रिमूव कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो अच्छा लगे, अच्छा लगे तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं कुछ नया इंटरेस्टिंग वीडियो लेके। तब तक के लिए शुक्रिया। तो यहाँ पे जैसे ही देख रहे हैं इसको मैं रिमूव कर देता हूँ।